Bigg Boss season 16 का एक और weekend ka vaar. क्या क्या रह सकते हैं इस बार weekend ka vaar के मुद्दे? चलिए दोस्तों बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों सबसे पहला मुद्दा जो एक हाईलाइट बन सकता है इस बार weekend ka vaar की, वो रह सकता है एमसी स्टैन वर्सेस अर्चना गौतम। अब ऐसा यहाँ पर इसलिए भी है दोस्तों क्योंकि इस मुद्दे में bigg boss को भी घसीटा गया है और इस मुद्दे में salman khan को भी घसीटा गया है। अर्चना ने कहा salman khan तुझे देख लेंगे, जिस पर, अ, एमसी स्टैन ने कहा था कि वो तो मुझे रोज देखते हैं, है ना। तो यहाँ पे दोस्तों इन दोनों को लताड़ पड़ सकती है अगर, अ, सारी चीजें सही तरीके से गई, अगर मुद्दे को सही तरीके से हैंडल किया गया तो दोनों को लताड़ पड़ सकती है, और अगर नहीं तो फिर एक को पड़ेगी, प्रियंका, है ना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नंबर दो पर, अ, शालीन और टीना के मामले में प्रियंका को लताड़ा जा सकता है। यहाँ पर फिर से कहा जा सकता है सच्चाई की मूरत, फेयर और क्या कहा जाता है, उनको डबल स्टैंडर्ड्स दिखाती है, क्योंकि यहाँ पे कहा जा सकता है कि जैसे ही bigg boss ने उनको हिंट दिया कि वो साइड व्हील लग रही है टीना और शालीन के बीच, third wheel, sorry third wheel लग रही हैं, तो यहाँ पे उन्होंने उसी वक्त जो है शालीन से लड़ाई शुरू कर दी, है ना। तो यहाँ पे ये चीज डिस्कस हो सकती है क्योंकि कुछ ना कुछ तो प्रियंका पे रहना चाहिए। अच्छा, उसके बाद जो नॉमिनेशन task हुआ उस पर भी थोड़ा बहुत डिस्कशन हो सकता है, खासकर साजिद खान पर जो वो बौखलाए थे और फिर कह रहे थे मैं बौखलाता नहीं बौखलाता नहीं, पता नहीं उन्होंने क्या क्या कह दिया था, तो उस पर भी थोड़ा सा प्रकाश डाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर साजिद खान ने अब्दू और शिव दोनों को ये चीज समझाई है कि प्रियंका से बात मत करो, उसको फुटेज मत दो। शायद अगर weekend ka vaar सही तरीके से आगे बढ़ा तो इस पर बात हो सकती है, क्योंकि अगर देखा जाए तो इस हफ्ते साजिद खान छाए रहे हैं, तो हो सकता है वो weekend ka vaar में भी छाए रहें। उसके बाद दोस्तों बाकी हमें ये देखना होगा कि कहाँ कहाँ प्रियंका गलत है, कहाँ कहाँ उसको गलत साबित किया जा सकता है। बस वही मुद्दे weekend ka vaar के रहने वाले हैं। क्या कुछ है कहना कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।